नमस्कार मार्केट संबाद में आपका स्वागत है इस समय हम खाती बाबा मार्क से जो अंदर की ओर मार्क जाता है टूबेल रोड कहते हैं उसको उस रोड पर मांट लेटरा जी स्कूल है आप देख रहे होंगे सामने सटाडे संदे लोगडाउन खतम होने के बाद किस हाल में हैं धासी की गलियां खाती बाबा छेतर की गलियां किस हाल में आप देख रहे हैं सारा रोड सुनसान है बिल्कुल भी चैल पहल नहीं है बार अभी भी कोरोना की धैसत है लोगों के अंदर अब बेजा घर से नहीं निकलते हैं जरूरत पढ़ने पर ही निकलते हैं घर से यह जासी के लिए अच्छी बात है पर्षासन ने जो पहल की है मानिये आनन्द बामसी जो टीम साभ है जहां सी के और परिस पर शासन ने जो रोड पर उतर की अपिल की है लोगों से उसका काफी अच्छा अफर हुआ है क्योंकि लोग काफी जागरोख हो चुके हैं और अब टेस्टिंग काफी संख्या में करा रहे हैं लोग बलचल कर हिस्सा ले रहे हैं सेंप्ल टेस्ट ज्यादा हो रहे हैं जासी में और अब मरीज कम भी निकल रहे हैं पॉजेटिब केस कम नकल रहे है त्य अच्छी बात है जाची के लिए धीरे धीरे हम क्रोना की हरा हराने की वह रहें जाची में कि लोग बल चड़ कर जाच करा रहे हैं अपनी टेस्टिंग की पहले लोग घबडा रहे थे अब प्रशासन की अपील के बाद लोग बाहर निकल कर अपनी टेस्टिंग करा रहे हैं इस सामने अनवार फारम हाउस है जो विवायगर है आप देख रहे हैं सामने को रोना हाल में वीरान पड़ा हुगा है समय क्योंकि सारे विवायगर बंध है वर्शासन के आदेश है यह सुनसान गलियां है अंदर की यह जो आप मार्ग देख रहे हैं रोड को यह महांटलेटरा के बगल वाली गलियों का हाल है सारी गलियां सुनसान हैं एक का दुक्का ही लोग नकल रहे हैं यह गली में जो श्री फूल्चंद जी रहते हैं जो पूर पारशद हैं उनके नाम से यह गली प्रिशद्ध भी है कोई भी पता बता देता है अगर लोग बाहर के लोग यहां पे आते हैं और पता पूछते हैं तो कोई भी व्यक्ति फूल्चंदुवेदी के नाम से पता पूछ लेता है तो लोग बता देते हैं इतने फेहमस हैं, फूल्चंदुवेदी जो अच्छे सुवाव के हैं, समाज से भी हैं, एका दुका ही लोग देखने को मिल रहे हैं, सारी गलियां सुनसान हैं, सटार्डे संडे जो की लोगड़ान रहता है, लोगड़ान खुलने के बाद भी लोग बे बजाए अब नहीं नकलते हैं घर से, यह अच्छी बात है, लोग बाग हमारे मार्केट समाध चैनल पर कमेंट कर रहे थे, भेज रहे थे, कि सर्जी हमको दीन द्याल नगा टूबेल रोड दिखाईए, कमेंट करकर अपील कर रहे थे, सर्जी आप टूबेल रोड दिखाईए, अगर हमने टूबेल रोड आपको दिखाई है, अगर आपको रोड अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, सेयर करें, करोना काल में जो आपने जीवन काटा है, अपना धन्दा किया है, बिजनिस किया है, किस हाल में रहे हैं, करोना काल में जीने की कला सीखी है, जीने का अनभाव किया है, अपने जिन शर्या को बदला है, करोना काल में आपने अपना सारा सिस्टम समय जीने की कला सीखी है, ऐसे ही अब आपको कोरोना काल में, अभी कुछ मैने तक तो जब तक बैक्सिन नहीं आ रही है, तब तक आपको ऐसे ही कोरोना से समझोता करके, जिसानिदिस फालो करके आपको जीवन ग्यापन करना होगा, अब आप आदत में उतार चुके हैं, तो कुछ सालों तक मैनों तक ऐसे ही लोग आदत में बना चुके हैं, वैसे भी हाथ दोने के लिए, बार बार हाथ दोएंगे, सैनिटाजर लगाएंगे, मुँ में माक्स लगाएंगे, अभी काफी दिन ये चलेगा, जब तक कोई वैक्शिन नहीं आती है, धनवाद, रपोर्ट अनल मौर घासी.